नमस्कार दोस्तों मैं इंशोल मैं आप सबीक अपने चैनल टेकें डार्यर पर स्वागत करता हूँ दोस्तों आज की वीडियो में मैं आप सभीको दो चॉप अपॉट्डीज का अपडेट देने वाला हूँ तो में चुर दोस्तों आप इस वीडियो को लास तक सरूर देगे है 2021 2019 कौनजी के डिगरी में eligible होने वाले है साथ ही साथ दोस्तो माइंट्री के अभी भी forms application forms open है तो make sure आप उसमें भी सरूर reply करिएगा तो दोस्तो जो आज की पहली job opportunity है वो post की गई है दोस्तो Microsoft company की तरफ से और दोस्तो यहां मैं आपको package पहले से ही बता देता हूं 14 LPA plus package दोस्तों यहां से आप बड़ी आसानी से graph कर सकते हो 9th of February को दोस्तों जॉप post की गई है अगर दोस्तों मैं roles and responsibilities की बात बताता हूं तो दोस्तो software engineer तो आप पर रोल है planning understanding customer requirement assisting with project planning scoping prioritization providing estimates identifying task ownership design की बात करता हूं तो दोस्तों अगर यह तो दोस्तो planning design implementation है कहीं न कहीं आपको मेल नहीं है back-end role पर काम करना होगा qualifications की बात करते हैं तो दोस्तों BTEC, MTEC, MS degree वाले eligible होने वाले हैं in computer science और related quantitative field with minimum CGPA of 7.5 out of 10 batch of 2022 ability to write clean well-crafted code with an emphasis on quality, simplicity, durability and mentality ability तो दोस्तों आपको एक simple code लिखना आना चाहिए means आप कहीं न कहीं आपकी दोस्तों data structures और पर भी अच्छी कासी command होनी चाहिए locations की बात करता हूं तो दोस्तों तीन locations आपको देखने को बिन रही है हेद्रबाद, बैंगलोर्थ, नॉइडा तो मेरी तो आप सभी से एक request है प्लीज इसमें जल्दी-चल्दी apply करिएगा क्योंकि Microsoft एक बहुत ही शांदार company है जहां दोस्तों आपको package 14 LPS से जादा तक आप grab कर सकते हो और दोस्तों इसकी जो registration last year है वो दोस्तों mention नहीं कर रखी और दोस्तों last time भी इसका जो form था दोस्तों वो mostly 7 से 10 days के अंदर close हो गया था तो मेरी एक request आप प्लीज इसमें चल्दी-चल्दी apply कर लीजगा next job opportunity आ चुकिए है दोस्तों LinkedIn company की तरफ से software development engineer इंडर यह दोस्तों 2023 batch के लिए that is pre that is also final year batch जो की अब आ गया है अभी तो दोस्तों pre final year batch है हम उसको pre final year batch ही बोलेंगे responsibilities के बात करते है scale distributed applications make architectural trade-offs applying synchronous and in synchronous design patterns write code and deliver with speediness and quality qualifications की दोस्तों में simply बता जेता हूं 2022 2023 में आपकी degree complete होने वाली हो experience in software design development and algorithm related solutions background in computer science experience in data structure algorithms and software design preferred qualifications में से दोस्तों आपको java c c++ या पे c sharp में से कोई भी एक language बहुत अच्छे से आने चाहिए object oriented skills तो दोस्तों आपको इन सब में बहुत अच्छी command रखने हो लिंक्डिन भी दोस्तों एक बहुत ही शांदार अपनी है जिसका package दोस्तों 10 10 प्लस LPA होने वाला है पर दोस्तों इंटर्ण के टाइम पर आपको 30 से 60,000 पर मिलने वाला है तो मेरी एक request इन दौनों ही job opportunity में apply करिएगा और जितना हो सके दोस्तों इस वीडियो का अपने फ्रेंड जूनियर भाई बैनों के साथ शेयर भी सरू कीजेगा तो दोस्तों आ